दोस्तों आज हम बात करेंगे ड्रूपल की कुछ JavaScript की लाइब्रेरीज की, है ना। ड्रूपल ने हमको क्या है कि कुछ JavaScript की लाइब्रेरी प्री डिफाइंड दी हुई है। जैसे हमको मान लीजिए जे क्यूरी चाहिए, ठीक है, अगर हमको जे क्यूरी यूज करना है या हमको जे क्यूरी का ऑटो कंप्लीट यूज करना है या अजेक्स लाइब्रेरी यूज करनी है, तो ये जो लाइब्रेरी है ये ड्रूपल ने हमको कुछ बाय डिफॉल्ट बना के दी हुई है, इनको हम लोग अटैच करके और यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें अगर आप देखें तो यहाँ पे एक फाइल है जो कि आपको मिलेगी कोर फोल्डर के अंदर, ठीक है। कहाँ मिलेगी? कोर फोल्डर के अंदर, जहां हमारा ड्रूपल का सेटअप है, है ना। साइट्स में हम लोग जाते हैं, माय प्रोजेक्ट्स में जाते हैं, यहाँ पे हम वेब में जाते हैं, वेब के अंदर कोर में जाएंगे तो कोर में हमको एक कोर डॉट लाइब्रेरीज फाइल मिलेगी और इस कोर डॉट लाइब्रेरी फाइल में जैसे अजाक्स डायलॉग बॉक्स हमको अगर यूज करना है तो हम इस लाइब्रेरी को यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं। अभी इसको इंक्लूड कैसे करना होगा, जैसे हम लोग लाइब्रेरी को इंक्लूड करते हैं उसी तरीके से, लेकिन हमको लिखना पड़ेगा कोर और कोर के बाद हमको लिखना पड़ेगा ड्रूपल डॉट अजाक्स। ऐसा अगर हमको लिख लेंगे तो ये जो लाइब्रेरी है ये हमारी JavaScript की लाइब्रेरी लोड हो जाएगी हमारे मॉड्यूल में या हमारी थीम में। तो इस तरीके से बहुत सारी यूजफुल जो लाइब्रेरी है वो ड्रूपल ने हमको बना के दी है। हम इस लाइब्रेरी को हमारे फॉर्म में अटैच करके और यूज कर सकते हैं। तो ये है जैसे टेबल, टेबल रिस्पॉन्सिव, तो टेबल रिस्पॉन्सिव की भी लाइब्रेरी हमने ड्रूपल ने हमको दी हुई है। तो अगर हम इसको यूज करना चाहते हैं तो हमको क्या लिखना पड़ेगा, डिपेंडेंसीज, और डिपेंडेंसी में जाके हमको लिखना पड़ेगा कोर, और कोर के बाद में ये हमको लिखना पड़ेगा लाइब्रेरी का नेम। तो इस तरीके से हम लोग जैसे टेबल सेलेक्ट हमको चाहिए तो टेबल सेलेक्ट को हम लोग यूज कर सकते हैं। तो ये कुछ लाइब्रेरीज है, कुछ फेमस लाइब्रेरी जैसे जे क्यूरी हो गई, सी के एडिटर हो गया, ये हमको बनी बनाई दी गई है और इसको हम लोग डायरेक्ट यूज कर सकते हैं हमारे कस्टम मॉड्यूल में या Custom Theme में।